आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि कर्म का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले कर्म का अर्थ समझते हैं। कर्म का अर्थ होता है काम या क्रिया, यानी कि जो आप काम करते हैं, जो आप एक्शन लेते हैं, उनको कर्म कहते हैं। तो कर्म का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होता है निष्कर्म, और निष्कर्म का अर्थ होता है निष्क्रिय होना, कर्महीन होना या कोई काम या क्रिया नहीं करना। आइए अब हम कर्म और निष्कर्म को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसा कि आप कह सकते हैं, अच्छे कर्म करने से जीवन में सुख शांति आती है। या फिर आप कह सकते हैं कि कर्म से ही व्यक्ति की असली पहचान होती है। या फिर आप कह सकते हैं निष्कर्म व्यक्ति समाज के लिए बोझ बनता है। या फिर आप कह सकते हैं निष्कर्मता से जीवन में उदासी आ जाती है।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।